प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों के मामलों में अभी भी लगातार तेजी से इजाफा हो रहा है, जिसके चलते सरकार को वीकेंड कर्फ्यू जैसे फैसले लेने पड़े हैं। प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर के दौरान नागौर में आज दूसरा वीकेंड कर्फ्यू है। वीकेंड कर्फ्यू के दौरान आज गांधी चौक, सदर बाजार, shopping mall, railway station, bus stand की दुकानें बंद है। वीकेंड कर्फ्यू के चलते नागौर पुलिस ने मोर्चा संभाला हुआ है। प्रमुख चौराहे पर पुलिस ने बैरिकेडिंग भी की है। गली मोहल्ले में यातायात पुलिस तैनात है। वीकेंड कर्फ्यू के दौरान लोगों को बेवजह घर से बाहर नहीं निकलने की हिदायत भी दी जा रही है। बेवजह सड़कों पर घूमते हुए नजर आने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की चेतावनी भी नागौर पुलिस की ओर से दी जा रही है। कोरोना को लेकर गहलोत सरकार पिछले चौबीस घंटे में छह बार गाइडलाइन जारी कर चुकी है। तीसरी लहर में कोरोना का आंकड़ा मात्र सत्रह दिनों में ही एक हजार पार कर गया। शनिवार को एक सौ अट्ठानवे केस सामने आए। कुल एक्टिव केस की संख्या एक हज़ार सोलह पहुंच गई, यानी कोरोना तेजी से पांव पसारा।